दोस्तों मी टीवी में Android 9 Pie update के बाद Screen Casting कैसे करते हैं, आज हम इसी के बारे में बात करेंगे। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है ऋषिकेश, आप देख रहे हैं Things2Explore। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले ऊपर की तरफ आपको सेटिंग का आइकॉन दिखाई दे रहा होगा, तो आपको सिंपली सेटिंग के ऊपर क्लिक कर देना है। सेटिंग के ऊपर क्लिक करने के बाद आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है और स्क्रॉल करते हुए आपको जाना है एप्लीकेशंस में, जहाँ पे ऐप्स लिखा है। उसके बाद आपको फिर से नीचे आना है और यहाँ पे सी ऑल ऐप्स के ऊपर आपको क्लिक करना है और फिर से आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है, जहाँ पे आपको नया वाला ऑप्शन मिलेगा जो कि है मीराकास्ट। तो इसके ऊपर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। तो मैं मीराकास्ट के ऊपर क्लिक करता हूँ। उसके बाद ओपन का जो ऑप्शन है इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। ओपन करने के बाद जो है आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस सामने की तरफ दिखाई देगा, जहाँ पे लेफ्ट साइड में लिखा रहेगा Miracast wireless display, you can cast any Miracast compliant device to the TV. तो सामने वाला जो डिवाइस आप यूज़ कर रहे हैं उसमें मीराकास्ट कंप्लायंट होना चाहिए वो डिवाइस। और यहाँ पे दूसरा ऑप्शन आपको मिलता है डेफिनेशन प्रायोरिटी और फ्लुएंसी प्रायोरिटी। और अगर आप नी-, उसके नीचे स्क्रॉल करते हो तो यहाँ पे आपको दिखाई देगा कि अगर आपके पास एम आई का मोबाइल है तो उसके थ्रू जो है आप किस तरह से Screen Casting कर सकते हो। तो उसके लिए आपको जाना होगा मोबाइल की सेटिंग्स में। सेटिंग्स में जाने के बाद आपको सिंपली मोर का ऑप्शन दिखाई देगा। उसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपको इस तरीके का Xiaomi TV जो आपके लिविंग रूम में है उसका ऑप्शन दिखाई देगा। उसके ऊपर क्लिक करने के बाद जो है आपका कास्टिंग जो है वो शुरू हो जाएगा। तो यहाँ पे जो है आप डिटेल प्रोसेस भी देख सकते हो। उसके बाद हम फिर से वापस चलते हैं हमारे ओरिजिनल इंटरफेस की तरफ, जहाँ पे हम देख सकते हैं कि हमारा मीराकास्ट जो है किस तरह से काम करेगा। तो मेरे पास यहाँ पे फ़िलहाल Xiaomi का मोबाइल है, तो हम चलते हैं उसके सेटिंग्स में। उसके बाद कनेक्शन एंड शेयरिंग के ऊपर क्लिक करना है। उसमें सबसे ऊपर वाला ऑप्शन आपको मिलेगा कास्ट का, जहाँ पे आपको कास्ट को ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद जो है नीचे की तरफ आपको आपका लिविंग रूम में जो टीवी है वो दिखाई देगा। तो यहाँ पे एंड्रॉयड मी टीवी दिखाई दे रहा है। तो उसके ऊपर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हो कि Screen Casting जो है वो बिल्कुल सही तरीके से काम कर रहा है, जो कि Android 9 Pie update के बाद बंद हो चुका था। तो फिलहाल जो है इसमें मीराकास्ट का अपडेट आ चुका है, जिसके थ्रू जो है आप बड़े ही आसानी से स्क्रीन मिररिंग कर सकते हो Xiaomi के टीवी में, क्योंकि मीराकास्ट जो है वो सिर्फ वाईफाई से ही कनेक्ट हो जाता है। क्रोमकास्ट में बहुत सारी दिक्कतें आ रही थी, क्योंकि क्रोमकास्ट में आपको टीवी और मोबाइल दोनों भी एक ही हॉटस्पॉट से कनेक्ट करने पड़ते थे। इसके बाद मैं आपको बताऊंगा, अगर आपके पास वीवो का मोबाइल है तो वीवो के मोबाइल से आप मीराकास्ट के थ्रू कैसे एम आई के टीवी में Screen Casting कर सकते हो। तो मेरे पास जो है ये फ़िलहाल वीवो का एक मोबाइल है, तो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो वीवो के मोबाइल में आपको जाना है सेटिंग्स में। सेटिंग्स यहाँ पे ऊपर की तरफ है, तो मैं उसके ऊपर क्लिक कर देता हूँ। फिर हमें नीचे की तरफ स्क्रॉल करते हुए जाना है, जहाँ पे हमें स्मार्ट मिरर वाला जो ऑप्शन है वो हमें ढूंढना है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो जो स्मार्ट मिररिंग का ऑप्शन है वो यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो हमें सिंपली स्मार्ट मिररिंग के ऊपर क्लिक करना है। फिर वाईफाई सेटिंग्स का ऑप्शन आ रहा है नीचे की तरफ, उसके ऊपर भी हमें क्लिक करना है और हमें वाईफाई को ऑन कर लेना है। तो यहाँ से मैं वाईफाई को ऑन कर लेता हूँ। ऑन करने के बाद जो है हमें फिर से बैक जाना है तो मैं पीछे कर लेता हूँ फिर से इसको, और नीचे की तरफ Screen Mirroring का ऑप्शन आ रहा है जहाँ पे आगे की तरफ लिखा है ऑफ, तो उसके ऊपर मैं क्लिक करता हूँ और यहाँ से मैं Screen Mirroring को ऑन कर दूँगा। ऑन करने के बाद जो है ये जो हमारा मीरा कास्ट है उसको ढूंढने की यहाँ पे कोशिश करेगा। तो यहाँ पे सर्च हो रहा है और सर्च होने के बाद जो है हमारा एंड्रॉयड मी टीवी यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो दिखाई देने के बाद आपको सिंपली उसके ऊपर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद जो है ये थोड़ा सा टाइम लेता है, सिर्फ दो तीन सेकेंड्स का, और उसके बाद जो है आपके टीवी पे ये स्क्रीन कास्टिंग करना शुरू हो जाएगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि हमारा जो मोबाइल है वो यहाँ पे टीवी के साथ कनेक्ट हो चुका है और Screen Mirroring का जो फंक्शन है वो काफ़ी अच्छी तरीके से यहाँ पे काम कर रहा है। तो यहाँ पे मैं आपको डेमो के तौर पे आपको एक सॉन्ग भी प्ले करा के दिखा देता हूँ और आपको एक वीडियो का भी डेमो मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ।
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.
तो कुछ इसी तरीके से जो है आप एम आई के टीवी में मीरा कास्ट के थ्रू स्क्रीन कास्टिंग कर सकते हो। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है आज की वीडियो आपको पसंद आ गई होगी। अगर आपका कोई सुझाव है तो आप नीचे कमेंट कर सकते हो। अगर आपने वीडियो को अभी तक लाइक और शेयर नहीं किया है तो लाइक भी करना, शेयर भी करना और चैनल को subscribe करना मत भूलना, क्योंकि मैं आपके लिए हमेशा ऐसी videos लेकर आता रहता हूँ। तो बस फिलहाल वीडियो में इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।